लोगों को में उप्टी पतर देने थे वो आज जारी हो देगे सब आज देखे क्योंकि वो मैंने जब चुनाब चल रहा था बच्चों के हमारे कमिशन ने रिजल्ट त्यार कर दिये थे वो रिजल्ट जारी करने थे परंतु कॉंग्रस पार्टी ने किस परकार से उन बच्चों के साथ खिलवाड किया और उन्होंने कमिशन चेफिल एक्षन कमिशन के पास जाकर के कोर्ट में जाकर के उसको पर रोक लगवाने का काम वो कॉंग्रस पार्टी ने किया हमने तब कहा था कि हम सब्त लेने से पहले और बच्चों के वो कमिसन रिजल्ट जो त्यान किये हैं वो निकालेगा आज उन सब बच्चों के वो रिजल्ट जारी हो जाएंगे 24,000 बच्चे हैं जिनके रजल्ट त्यार थे क्योंकि ये कमिशन की ड्यूटी है इसको पर राजनिति कोई भी दबाव नहीं है किसी परकार और ये सवतंतर बिना पर्ची बिना खर्ची के आज युवाओं को एक ग्रीब परिवार का बच्चा भी बिना पर्ची बिना खर्च के हर्याना सरकार में नोकरी लग रहा है और इसका एक बड़ा युवाओं के अंदर विश्वास जगा है कि यहीं वो सरकार हैजो हमारे विश्वास को कायप रखती है और उसी विश्वास को आगे बढ़ाने का काम हर्याना सत्य खबर सत्य सटी बेबार